हालो गाइस बूर्णिक मैं सुरी ये वीडियो के साथ आप लोग के सामने हाजिर हूँ काफी सारे लोगों की एक प्रोजेक्ट चल रहे हैं जैसे कि आपका गोबर्दिन में बरसाना में ब्रिंदावन में या फिर जेवर इंटरनाशनल यानि नोजीन के बाद जो प्रोजेक के बादी में इंव्स्टम候 करने का प्लान कर रहे हैं कि हमें इन्वस्टमेंट करना है कि लिए या अपने वच्चों के लिए लेकिन साथे साथ मैं ने आप लोगों यह चीज भी प्ताये किप्रोपर्टी में इंवेश्टमेंट आज के डेटका सब रहे investment मना जाओा है reason क्योंकि मैं प्रोपर्टी के अंदर deal कर रहा हूं जो उसान की जानकरी होती है यह information होती है तो same यही चीज मेरे साथ है मैं प्रोपर्टी के अंदर आगर business कर रहा हूं या फिर लोग मेरे फ्रूप लोट खरीद रहे हैं तो मुझे पता है कि कौन investment परपस से ले रहा है कौन रहना चाहता है तो गाइस मेरा नहां में सुनील वेसिकली मैं डील करता हूं प्रोपर्टी के अंदर आई हो पापको इतनी सारी चीजों से पता चल गया होगा जो मैंने शुरू में बोला है कि मैं गोबर्धन में बरसा नामें ब्रिंदावनवा जे करें कि जो भी लोग प्रोपर्टी में इंवेस्टमेंट करने का प्लान कर रहे हैं तो वह कहां पर इंवेस्टमेंट कर सकते हैं जहां पर उन्हें फ्यूचर में अच्छा रिटन आ सके क्योंकि आज की डेट में प्रोपर्टी ही बैस्टमेंट हो रही है आज की डेट में जहां पर return बहुत तेजी से gain हो रहा है यानि कि यह बल रहा है तो गाइस पहले के topic पर बात करता है कि कहां पर investment करें देखिए मैंच चीज सबसे पहली चीज होती है depend करता है आपके budget के ऊपर क्योंकि कोई भी project किसी भी company का not care as group जब सुरू में वो launch होता है या उसका map नहीं आया हुआ होता या वो जंगल टाइप होता है तब उसका rate अलग होता है बाद में rate बढ़ता है तो I hope इस चीज से आप समझ गए होगे कि property के अंदर पहले हमेशा खरीदना चाहिए अब बात कर लेते हैं हम बर्साना के अंदर तो बर्साना का जो project लोंच हुआ था वो 2750 रुपे परगस पर लोंच हुआ था जो आज rate उसमें 10 से 15,000 रुपे पर गस तक का जा रहा है वो भी resale में लोगों को plot नहीं मिल रहे है मैं आपको ये भी बता दूँ तो जो भी लोग resale में अगर खरीदने का प्लान कर रहे हैं तो एक बार दियेगे नंबरों पे call वर्ट सब करनी जीगा कुछ लोग हमारे पास नहीं हैं जो अपना upload बेखना चाहते हैं तो वो लोग किस्तों पे नहीं जाएंगे मैं clear बता द प्लोट मिल जाएगा पचास गस से प्लोट नीचे नहीं मिलेगा दूसरी बात कर लेते हैं हम ब्रिंदावन के अंदर तो ब्रिंदावन में जैसा मैंने बताया पांच हजार रुबे परगच पर प्रोजेक्ट लोंच हुआ तक कैश में अगरा तीस दिन में पूर इक्पे आज आम आदमी के बजट से बाहर जा रहा है तो ऐसा क्यूं हुआ उसका रिजन सिंपल सा यही है कि लोगों की डिमांड हो गई धार्वी किस्तल हो गया उसकी वैसे रेट बढ़ रहा है तो जो भी लोग इन्वेश्मेंट करने का प्लान कर रहे हैं तो जरूर इन जगाओ पर इन्वेश्मेंट कर लीजेगा कहीं पर भी कर लीजेगा हंडेट परसेंट आपका पैसा बढ़ना है रेटन अच्छा आना है एक दो साल के लिए सोच रहे हैं तो मत कीजेगा कम चब 5-10 साल का प्लान कीजेगा कि 5-10 साल के लिए छोड़ देते हैं क्योंकि सुरू में अभी आपने देखा होगा ब्रिंदावन की कुछ समय से हम लोग विजिट नहीं करा रहे हैं उसका रीजन है बारिस बारिस की बज़े से थोड़ा सा काम वहां पर रुका हुआ है और काफी ज़्यादा बारिस हुई है इस वार तो प्रोजेक्ट का जो काम चल रहा था जहा अभी नहीं हो रही है लेकिन ब्रिंदावन का रेट जो है वो बढ़ने वाला है कब बढ़ेगा इसके आपको अप्डेट मिल जाएगी अब बात कर लेते हैं डूजरी जेवर इंटरनाशनल एरपोर्ट के आसपास काफी सारे लोग यह सोचते हैं कि जेवर इंटरनाशनल के आसपास हमें जेवर में प्रोट दिला दो कभी दिमत लेना रोड के इस पार और इस पार बहुत जादा रिस्क है मैं आपको यह सिर्फ फ्यूचर के लिए भी बता रहा हूं अभी गॉर्मेंट कुछ नहीं करी लेकिन आने वाले समय में इधर और इधर दोरों तरफ कम स तो जिन लोगों ने रखा है तो सोच समझ के इन्वेश्टमेंट कीजीगा या पहले डोकुमेंट बैरिफाई देगरी जिगा है इस्पेशली यह देगरी जिगा कि हमारे दोजार इक तालिस के नकसे दर बाहर है या नहीं है क्योंकि काफी सारे लोगों को यह जूट बोल से भी करीब पर 30-35 किनोमेटर के डिस्टेंट पर तो हंडेड परजन सेफ और सुरक्सित है वही रोड आपका सीधा का सीधा वीडियो में देख ले होंगे आप यही रोड आपका सीधा का सीधा मत्रवा गिले भी चला जाता है और इसी रोड पर आप इस तरफ आ जाएंग यह भी जा सकते हैं तो सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है यह भी बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है यहां पर अगर आप प्लान करें इंवेस्टमेंट करने कला तो बैस्ट अपुर्चुनूटी है रेड यहां पर 14,000 रुबे परगच का है यह माई में अप्लेबल हैं प्रोप आजा रहा है ये करके देंगे वो करके देंगे फ़लाना करके देंगे पास से 10 एकल को प्रोजेक्ट लोग के बैठे हुए हैं और खाब खा देते हैं बायर्स को इतना कि बंदा आता है विजिट करने फैसा देगे जाता है लेकिन आटलिस आप इंवेस्टमेंट कर रहे हैं तो आप ऐसा बिल्डर चुनिए जो बिल्डर बड़ा होता है ना वो हमेशा डवलप करके देता है रिजन मार्केट में उसे उसके कुछ वैलू है मैं क्यार इस ग्रूप के अगर नोर्मली बात करूं नोवा प्रोजेक्ट है गम परीगा तो आप नोवा प्रोजेक्ट मिलाना कोई मजाग नहीं है साधे 500-600 एकड़के प्रोजेक्ट आ रहे हैं और आने वाले टेम में बहुत और प्रोजेक्ट भी आने वाले है आप कहां पर आएंगे उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बैल आइकन को प्रास करके वीडियो को तुरंती लाइक जरूर कर लिजेगा तब ही आपको स्वेटिक इंफ्रोमेशन मिल पाएगी तो वेसिंगल आज के वीडियो में इतनी था जो लोग प्लान कर है कोई रेंटिड नहीं है कि भाईया आए बेक और भाग गए ऐसा कुछ भी नहीं है तो इस चीज़ का में इसा ध्यान लखेएगा प्रोपर्टी खरीदने से पहले सोच समझ के खरीदिएगा मेरे भरोसली मत खरीदिएगा जब सैटिस्फाइई हो तब ही आप खरीदिज छब लाग आपागा मेरे दो नहीं है कि उर बाग प्रोपर परोसली मत खरीदिएगा जब लो थेरेगा मेरे प्रोवा गएशार ये उरेंगा अभी लोगो तब है जड़े है और रहे जब आपाशी तो